तो स्टार मार्सल कॉट टेकनीक के पिछले एपिसोड में हमने देखा कि चूसिंग सिंगे के उपर अपने ड्रेगन एक्सप्लोजन का यूज करता है और तभी सिंगे अपने आइस स्पियर का यूज करके चूसिंग को वहीं पर फ्रीज कर देता है पर चूसिंग उस आइस को तोर कर वहाँ से बाहर निकल जाता है और अब चूसिंग और सिंगे के बीच दुवारा फाइट स्टार्ट होती है पर दोनों की ही पावर एक्वल होती है जिससे वहाँ दोनों वहाँ पर नीचे गिर जाते है और दोनों ही घायल हो जाते हैं अब आन्सुंग्यून भागते हुए सिंगे के पास आती है और बोलती है कि क्या वह ठीक है जिस पर सिंगे बोलता है हाँ मैं ठीक हूँ पर अब हमें जल्दी जाकर यूनिंग को बचाना होगा तभी चूसिंग हसता हुआ बोलता है तुम लोग यूनिंग को बचाना चाते हो पर अब काफी देर हो चुकी है सिंगे बोलता है मैं यह नहीं मानता क्यूंकि मुझे पता है कि तुम लोग बस यूनिंग को कैप्चर करना चाते हो उसे मारना नहीं चाते और तुम लोग यूनिंग का यूज करके नॉर्थन सिटी के किंग को अपने अंडर लाना चाते हो जिससे तुम उससे जो चाहे वह करवा सको इसलिए सिंगे अब चूसिंग को कैप्चर करेगा और वह यूनिंग को छोड़ने के बदले ही चूसिंग को छोड़ेगा यूनिंग पकड़ी भी जा चुकी होगी अब दिखाया जाता है कि जंगल में एक जगह पर यूनिंग एक फिफ्स लेवल के बियर्ड से फाइट कर रही होती है और उस बालू के अटैक से बच रही होती है वहीं दूसरी और लियंग यू बाकी टीचरों को लेकर सिंगे के पास आ जाता है और अब वह सभी लोग देखते हैं कि वहाँ पर चूसिंग और सिंगे फाइट कर रहे होते हैं अब वह सभी लोग सिंगे और चूसिंग को वहाँ पर देखकर उनसे पूछते हैं कि यहाँ पर क्या चल रहा है अब चूसिंग बोलता है कि वह यहाँ पर सिंगे और आंसुंग्यून से मिला और उसने इन दोनों को कहा कि वह वापस चल कर हम सभी से बात करें पर फिर सिंगे ने मुझे पर अटैक कर दिया तभी आन सुग्यून बोलती है तुम जुट बोल रहे हो तुमने पहले सिंगे पर अटैक किया था तभी लियंग्यू बोलता है चुप हो जाओ मैंने पहले भी तुम्हें तीन स्टुरेंट्स को मारते हुए देखा है और अब तुम टीचर चू सिंग को मारने की कोशिस कर रहे हो अब वहाँ पर एक टीचर बोलता है सिंगे आंसिंग्यून मैंने कभी नहीं सोचाता कि तुम ऐसा कुछ करोगे तो अब तुम दोनों खुद को हमारे हवाले कर दो उसके बाद वाइस प्रिंसिपल ही तुम्हारा फैसला करेंगे अब यह सुनकर वहाँ पर आंसिंग्यून सोचने लगती है कि अब उन्हें क्या करना चाहिए क्योंकि अभी सिंगे काफी ज़्यादा गायल है और वह एक साथ दोनों टीचर को नहीं हरा सकता है क्योंकि वह दोनों ही टीचर हेवेंली रेलम के फिफ्ट लेवल पर है तभी लियांग्यू बोलता है मुझे पहले सही पता था कि तुम अच्चे परसन नहीं हो सिंगे तुम चाहे कितने भी टैलेंटेड क्यों नहीं हो तुम हमेशा हमारे स्लेव ही रहोगे आन सुंग्यून ने तुमारी थोड़ी मदद क्या कर दी तुम तो आन सुंग्यून के कुट्टे बन गए पर अब तुम यहां से बज़ कर नहीं भाग सकते तभी टीचर बोलता है सिंगे आन सुंग्यून तुम दोनों यहां पर मेन सेस्पेक्ट हो तो फिर अब तुम दोनों को हमारे साथ चलना होगा और अगर तुम दोनों ने हमारे साथ चलने से मना किया तो हमें फोर्ट्स का यूज़ करना होगा सिंगे बोलता है मुझे पता है कि मैं यहां पर कुछ भी बोलू तुम मेरी बात पर यकीन नहीं करोगे पर जब तक मैं जिन्दा हूँ यूनिंग को कुछ नहीं होने दूँगा तो अगर तुम मुझे रोकना चाहो तो कोशिस कर लो अब सिंगे के अंदर से निकलने वाली औरा को देखकर वह सबी लोग काफी ज़्यादा हैरान हो जाते हैं अब वह टीचर बोलता है तो सिंगे तुम हमारी बात नहीं मानोगे सिंगे बोलता है मेरे पास और कोई रास्ता नहीं है और तभी वह टीचर सिंगे पर अटैक कर देता है पर सिंगे बड़े ही आराम से उन दोनों ही टीचर को हरा देता है अब यह देखकर वहाँ पर लियंग्यू काफी ज़्यादा डर जाता है और सिंगे लियंग्यू की और आगे बढ़ने लगता है तभी सिंगे देखता है कि चूसिंग वहाँ से भाग चुका होता है और तभी वहाँ से लियंग्यू भागने की कोशिस करता है सिंगे बोलता है तुम यहां से ऐसे नहीं जा सकते अब लियांग्यू बोलता है सिंगे तुम मुझे ऐसे नहीं मार सकते अगर तुमने मुझे यहां पर मार दिया तो मेरी आंग्यूंग फैमली तुम्हें नहीं छोड़ेगी और अगर तुमने मुझे यहाँ पर मारा तो मेरी फैमली तुम्हारी पूरी फैमली को मार देगी अब सिंगे लियांग्यू के पास आता है वही सिंगे को देखकर लियांग्यू की हालत खराब हो चुकी होती है और तभी सिंगे लियांग्यू को दो थपर मारता है और बोलता है पहला थपर आंसुंग्यून की बेस्ती करने के लिए और दूर सा थपर मुझे और मेरी फैमली को इस तरीके से ट्रीट करने के लिए और आज के बाद अगर तुम्हारी फैमली ने मेरी फैमली के साथ कुछ भी बुरा किया तो मैं तुम्हारी पूरी फैमली को मार दूँगा और अब सिंगे आन सिंग्यून को लेकर वहाँ से चला जाता है तभी Liangyu के पास उसका साथ ही आता है और बोलता है कि Liangyu सिंगे की सिकायत अपनी फैमिली में कर दे जिसके बाद Liangyu की फैमिली सिंगे को समाल लेगी तभी Liangyu गुसा होते हुए बोलता है तुम बहुत बड़े बेवकूफ हो क्या तुम्हें यह नहीं पता कि सींगे वाइस प्रिंसिपल का स्टूडेंट है अगर हमने सींगे को मरवा दिया तो वाइस प्रिंसिपल हमें नहीं छोड़ेगा अब वहाँ पर वहां दोनों टीचर उठते हैं जिसमें से एक टीचर बोलता है लिंगी अब हमें क्या करना चाहिए क्या हम वाइस प्रिंसिपल को बोल कर उन दोनों को अरेस्ट करवा दे लीन यी बोलता है नहीं इसकी कोई जुरत नहीं अगर उन दोनों ने उन स्टूडेंट्स को मारा होता तो अभी यहाँ पर हम में से कोई भी जिन्दा नहीं बचता और जिस वक्त हम सींगे से फाइट कर रहे थे उसी वक्त चूसिंग वहाँ से भाग गया दूसर टीचर बोलता है तो फिर तुम कहना चाहते हो की यह सब चूसिंग ने किया है आखेर वह क्या करना चाहता है तब लिंग यही बोलता है वह यूनिंग के पीछे है यह सुनकर वह टीचर काफी ज़्यदा ड़ जाता है और बोलता है अगर नॉर्टन सिड़ी के किंग को इस बारे में पता चला तो वह हमें मार देंगे तो अब हमें क्या करना चाहिए लिंग यी बोलता है अगर हमें अपनी जान बचानी है तो हमें जल से जल यूनिंग को डूड़ना होगा और अब असबी लोग यूनिंग को डूड़ने के लिए चले जाते हैं वहें दूसरी और यूनिंग उस बालू से फाइट करता ही होती है पर वह बालू काफी ज़्यादा स्ट्रॉण होता है और यूनिंग को घायल कर देता है अब वह बालू यूनिंग पर अटेक करने जाही रहा होता है कि तभी पीछे से एक अटेक आकर भालू को लगता है और अब सिंगे यूनिंग को उसका वैपन दे देता है और अपना वैपन मिलते ही यूनिंग उस भालू पर अटेक करके उसे मार देती है अब सिंगे को देखकर यूनिंग बोलती है सिंगे क्या तुम चाती हो कि मैं यहाँ पर मर जाओं अगर मैं यहाँ पर मर गई तो सारी responsibility तुम्हारी होगी सिंगे बोलता है पर मैंने कभी यह responsibility ली ही नहीं और तभी वहाँ पर वहाँ बालू एक black aura में convert हो जाता है और वहाँ से भाग जाता है यह देखकर आंसुंगिन बोलती है यह क्या है यूनिंग उसे बताती है कि यह ghost whisper something technique है और किसी person ने इस भालू को यहाँ पर समन किया होगा अब सिंगे आंसुंगिन को वहाँ पर यूनिंग का ध्यान रखने के लिए बोलता है और उस black aura के पीछे जाने लगता है अब सिंगे भागता हुआ उस जगह पर पहुँचता है जहाँ पर वह marksman खड़ा होता है अब वह marksman बोलता है मुझे पता था कि तुम यहाँ पर जरूर आओगे क्योंकि मैं तुम्हें काफी वक्त से देख रहा हूँ और तुम काफी ज़्यादा talented हो तो सिंगे क्या तुम सच में हमसे fight करना चाते हो सिंगे बोलता है मुझे बताओ के तुम कौन हो अब वह marksman बोलता है तुम हमारे साथ join हो जाओ फिर तुम्हें सब कुछ पता चल जाएगा मैं तुम्हें हमारी organization join करने के लिए invite करता हूँ सिंगे बोलता है मुझे तुम्हारी organization में कोई भी interest नहीं मैं यहाँ पर बस तुम्हें warning देने के लिए आया हूँ अगर आज के बाद तुमने मेरे सामने लोगों को hurt किया तो मैं तुम्हें नहीं चोड़ूँगा माक्समैन बोलता है सिंगे क्या तुम अपनी आंट की मौत का बदला लेना नहीं चाहते हो आज से 100 साल पहले हमने यह organization बनाई थी हमने हर जगा घूम कर talented लोगों को एक साथ इखटा किया पर अभी हमें और भी लोगों की जरूरत है और सिंगे अगर तुम इसी तरह एक ordinary life जीते रहे तो तुम हमारे दुस्मन बन सकते हो या फिर तुम उन नोवल फैमिलीज के पाल तो कुत्ते बन कर रहोगे सिंगे बोलता है मैं नोवल्स का स्लेव नहीं बनूँगा और ना ही मैं कभी तुम्हें जॉइन करूँगा और अब यहीं पर ये एपिसोड कतम हो जाता है